में जो एक चैलेंज बन गया COVID-19 की वज़े से, अगर MSME सेक्टर के उपर सरकार का बहुत बड़ा फोकस है, और इसलिए उन्होंने MSME सेक्टर की डेफिनेशन भी चेंज करी, उसको जाच अनिल जी बता रहे थे, उसको फाइनस करने की कोशिश भी की, तो MSME सेक्टर में जो GST के फामने, दो हैं मुत्य हैं, एक तो है compliance burden, एक है tax rate, तो कल जो फैसले किये गए, वो compliance burden के बारे में क्या गया है, मैंने का तीन साल हो गए, बहुत सारे MSME सेक्टर की written file नहीं हो पाई, लेट हो गई, अब उसकी penalty 200 रुपे पढ़े गे, इसाब से बहुत heavy penalties बनती हैं, तो उ अगर आपकी कोई default हो गया पिस्ते तीन सालों में, तो आपने नहीं भराया, आगे भर दीजिए, तो उसको अपने late fee को घटा दिया है, अब आपका सवाल है कि MSME सेक्टर की production को, consumption को कैसे बढ़ाय जाए, यह मान के चलिए कि साब MSME सेक्टर के पास COVID-19 के जब lockdown होने के देवैलप नेशन और डिवैलपिंग लेंश जो लेकिन डिवैलप नेशन जैसे अमेरिका है, Kaneda है, Sury價 है, नूचिलेंट है, उनके पास पास रिसूर्स ही जितने पैसे हैं कि वो लोगों को रहास बाटने के लिए उस रिसूर्स ही से पैसे बाट देते हैं, लेकिन डिवै करणटीर के इशू है करणटी वर्किंग है अब सवाल आया कि मार्च अप्रेल मही में जो लॉकडाउन हो गया जिसकी वज़े से उनकी सेल नहीं हुई तो उनकी बेजिस का बिल है रेंट के बिल है यह बिल है यह यह इस और साथ की साथ डिमांड में बहुत भारी कमी आ गई तो अब हमें डिमांड को बूस्ट करने के लिए कोई ने कोई स्टीमिलेस की वर्किंग है ताकि कंजूमर उस चीज को खरीदे जैसे अनिल जी ने एक अच्छा सुझाओ दिया है कि अगर जैसे मोटर कार के उपर आज की डेट में या कुछ और आइटम ऐसी है जो हम समझत है कि लोगों ने डिसीजन पोस्टपोन कर दिया है कि शायद हमर पर अभी नहीं लेंगे कोविड हो रहा है उन लोगों के इंसेंटिवाइज करने के लिए सरकार सोचे कि शाद टैक्स डेट को कुछ कम कर दे लेकिन मैं ये भी जरूर कहूंगा कि सरकार की वी एक अपनी ब पर मंत रिवेन्यू के आएगा उसी बात को ध्यान में रखते हुए सरकार ने स्टेट गवर्मेंट को 14% की ग्रोथ का येरली प्रामिस कर दिया पांच साल के लिए अब आज की डेट में जी स्टी पे चार स्टेक होलडर हो गए एक तो सेंट्रल गवर्मेंट हो गई एक स् मैं ट्रेडर है और एक ज्वार हो गया अब इन चारों के अपने अलग अलग अपने अपने अइंटरेस्ट हैं कर दिया जाए बिलकुल सप्लायर चाता है मुझे इनपुट एक्स क्रेडिट मिल जाय कम कर दिया जाये मेरी और इनवर्ट ड्यूटी के बारे में में मेरी कि यही रास्ता है जी का इसी लिए कल जो जिस्टी कॉंसिल में डिवेट हुई गी देगे 45,000 कुरोंटर पर के लगबक महिने की रिकवरी आ रही है और स्टेट गोर्णने चाहरी है हैं तो ये बोरोईंग की रीपेमेंट कहां से होगी ये रीपेमेंट तब होगी जब सेंटर गौर्वर्मेंट आगे से पैसा रिलाइज करेगी इसका मतलब जो सेस लगाया हुआ हमने एठाइस परसेंट से बियोंड वो दो हुजार बाइस के बाद भी सेस चले और सरकार है कि सेस कतम हो जाएगा दोजार बाइस का लेकिन इन हालतों में सेस चलाना पड़ सकता है तो ये अपने आप में एक एकोनमी के बड़े भारी इशू है लेकिन आज की डेट में एको ग्रोफ देने के लिए जरूरी है कि हम इसके बारे में सोचें कि हम कंजम्शन या डिमा होने से कुछ फरक पड़ जाएगा वो अपने अपने रिवेन्यू की कंपल्चन है उसको भी आप इग्नोर नहीं कर पाएंगे ठीक नेकर अनिल जी ये सारी बातों को मद्द नजर रखते वे राजिस सरकार ने भी जो अपने कुछ रिक्वेस्ट सेंटर को किया है कि भाई लॉक्डाउन के दौरान बहुत सारा पैसा जो था वो वेलफेर में खर्च हो गया हमें अब जो पैसे की कमी महसूस हो रही है रिवेन्यू उतना जन्रेट हो नहीं पा रहा है चोंकि बहुत सारे जो अध्यू उतने सब कुछ बंधी थे ऐसे इस्थिति में जो राजिस सरक करना पड़ेगा सरकार की पास पैसे कहां से आते हैं दो तिन बड़े मुद्धे हैं जहां से पैसे आते हैं एक है जी एस्थि दूसरा है आपका स्टैंप ड्यूटीज प्रपर्टी टैक्स अगर आप मैं आटो मोबाइल के बारे में जैसे है क्यापको मैंने सुजाओ दिय है ऐसे ही अगर रियल एस्टैट का स्टैंप ड्यूटी और प्रॉपर्टी टैक्स सरकार के पास एक बहुत बड़ी रकाम आती है अगर रियल एस्टैट सेक्टर को देखा जाए तो उसमें बहुत जादा इंप्लॉयमेंट है इंप्लॉयमेंट अपॉर्शनिटीज हैं अगर आप देखें कि स्टैंप ड्यूटी जो है पूरे देश में वो अलग अलग है कोई 18% लेखता है को 12% लेता है दिली में 8% है लेडी के लिए 5% है एक हम लोगों ने सजेशन दिया था कि जैसे रेट बना दिया गए है एक देश एक टैक्स अगर उसको स्टैंप 4% होगा तो उससे जो स्टैंप ड्यूटी का कलेक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा बहुत सारे जो प्रॉपर्टीज है वो अभी भी पार अफ अटॉर्णी पे हैं वो रिजिस्टर नहीं हुई है क्योंकि उसके अंदर ये एक अच्छा सुझाव है तो दू कीजिए वो स्कीम वैसे जो वैलिड है वो 31 ऑक्टूबर तक वैलिड है तो उसको अगर ऑक्टूबर तो देखा जाए तो भी ऑल्रीडी दो महीने होने को आए और अभी सिर्फ डिस्बर्समेंट हुआ है बारा लाग बारा हजार करोड का तो उसके लिए ये भी सोचना की डेट पे जो आउट्सेंडिंग अमाउंट था उसके उपर 20% उन्होंने देने की गोश्चना की अगर अगर मेरा उद्योग ठीक चल रहा था मेरा वैपार अच्छा चल रहा था मैं बैंक से पैसे नहीं ले रहा था और आज मेरा वैपार क्योंकि ठब हो गया है तो क्यों को मी पैसे दी